उडिसार पाई को बिद्ध्र हो भारतियो स्वात्रिनत संग्रामर आध्य प्रकरन बर्तमान हमें प्रस्तुत करचु एवितेक चलचित्र उडिया समाधुरा प्रस्तुत जेउं तिरे अदुम्य इपसार कहाणी ओछी उडिसार ता सहित्र मुक्ति संग्रामर खाहाणी एवोंग अची पाई को बिद्ध्र हो मुझे याद नहीं कि मेरा जन्म कब हुआ पर मुझे विश्वास है कि मैं किसी योध्धा की तल्वार से उठी चिंगारी से उठपन्ध हुआ मैं अगनी हूँ वही जिसे देश प्रेमियों ने प्राणों की आहुती दे कर पवित्र किया और जिसे ओडिसा की महान संतानों ने अपने हृदे में जीवित रखा ओडिसा एक ऐसा दिव्वभुखंड जिसका इतिहास देखो तो इतिहास नहीं साहस और पराक्रम की गौरव गाथा है ओडिसा को जीतने मौरे आये मुगल आये मराथा आये पर हार जीत के परे ओडिसा सदा ही अदम में रहा फिर एक समय ऐसा आया जब राज्यों पर राज्य निकलता उपनिवेशवाद का अजगर ओडिसा के खोर्धा गड़ तक आप पहुचा खोर्धा के महराज मुकंद देव द्वितिय अभी भालक थे और उनके दिवान और मंत्री जोई राजगुरु के कंधों पर शासन का भार था इस्ट इंडिया कंपनी ने राज्य पर अधिकार मागा तो जोई राजगुरु ने उन्हें युद्ध की चुनों दी दी सन अठारा सो चार साथ हजार अंग्रेज सैनिकों के सामने मुठ्धी भर पाईको योद्धा निर्भैता का कबच पहने खड़े थे अंग्रेजों की जीत निश्शित थे पर हार्वे से पहले रंधीरों ने ऐसा समर मचाया कि रंचंडी हर्शित को ना चुठी मात्र भूमी ने आचल फैलाकर एक-एक सबूत का बलिदान स्विकार किया अंग्रेजों ने जोई राजगुरू पर मकदमा चलाकर निर्ममता से उनका वद कर दिया खोर्धागर अब इस्ट इंडिया कमपनी के अधीन था पूरे राज्जिहो निराशा और संशय की काली ज्छाया ने ठंक लिया ऐसे में पाइको कुल गौरव बॉक्सी जोगवंधू अपने महान पूरूजों के पुन्य प्रताप को कैसे धूल में मिलने दे सकते थे अठारा सो सत्रा में सबल भुजाएं भड़क उठी इंड्र के वज्र में कमपन हुआ काला आकाश कड़कती बिजनियों से धवल हो उठा ते जस्वी पाइको खडग अपनी मयान से बाहर आई और सरदार बॉक्सी ने पहले स्वतंतरता संग्राम का शंखनात किया पिंडी की बाहुबलेंद्र और कुर्तिबासा पाटसाहनी जैसे अनेक रणबाकरों को साथ ले सरदार बॉक्सी ने छापमार युद्ध की योजना बनाई घूमसर के कॉंध आदिवासी भी साथ आमिले सभी सूर्मा वो साई गजदल की तरह जंगल से निकल निकल कर अंग्रेजों के दफ्तरों, कोधामों, भवनों और खजानों पर धाबा गुल देला पाईको विद्रोह की क्रोधागनी में शत्रू ध्वज भस्म होने रगा उसी दोरां पारलखे मुंडी में सोरा विद्रोह हुआ बनापुर, नयागड, दसपल्ला में क्रांती के प्रखर सुर सुनाई पड़े केंदु जहर के भूईया सरदारों ने तलवारें ठाली पूरे दस वर्षों तक सरदार बॉक्सी प्रतिकूल परिस्थितियों से हारे विना लड़ते रहे फिर एक दिन उन्हें धोखे से बंदी बना लिया गया पर क्रांती की आग अब दावानल बन चुकी थी जिसे वीर सुरेंद्र साई जैसे राष्ट्र भक्तों ने जलाए रखा वीर सुरेंद्र साई के साथ खेजगाओं के जमिंदार माधो सिंग, हक्ते सिंग और उनके पूरे परिवार में जन भूमी का रिण अपने प्राण दे कर उतारा काला हंडी के रिंदो माझे और कोरापुट के लक्ष्मन नायक ने जीते जी अंग्रेजों की तलवार को जंग नहीं लगने दिया देशभक्त बलिदान के उंचे से उंचे कीरतिमान स्थापित कर रहे थे तो अंग्रेज सरकार कूरता और नीचता की गहरी खाई में उतरती जा रही थे अंग्रेजों की पैशाचिक प्यास जब योधाओं के रक्त से ना बुझी तो उन्होंने निर्दोष जनता को अपना निशाना बनाया कभी एमको सिमको मैदान में निहत्थे आदिवासियों पर गोलियों की बौचार की तो कभी इरम में शांती पूर्ण प्रगर्शन करते लोगों का संधार किया इन रक्त तीर्थों पर बेकसूर लोगों की चीखें जैसे आज भी हवा में ठहरी होई हैं लेकिन ऐसी अंगिनत चीतकारों और पुकारों की बीच जब बालक बाजी राउता की मासूम आवास सुनाई देती है तो आत्मा में शूल सा उतर जाता है अंग्रेज पुलिस कर्मियों ने कुछ प्रदर्शन कारियों की हत्या करती थी जन आक्रोश से बचने के लिए छुपते छुपाते जब वे लोग नीलक अंठपूर घाट पहुचे तो उनका रास्ता एक नन्हे नाविक ने रोख लिया तुम्हे मानने सब्सक्राइब अंग्रेज ने दहत्ता हुआ अंगारा कोमल से सीने में उतार दिया अंतिम क्षणों में भी बाजी राउतर अपने साथियों को चेताता काल का कराल सर्क उत्कल जननी की संतानों को यूही निगलता रहा समय बीता सधी बतली पर उडिया समाज धीरच खोय बिना देश पर अपना सर्वस्वन्य उछावर करता ही गया बाघा जोतिन जैसे विलक्षन वीरों ने स्वतंत्रता संग्राम में नए प्रान्थ हूंगे नेता जी सुभाश चंद्रबोश जैसे महा मानवों ने उडिसा की कोख को धन्ने किया पंच शकार, पंडित गोपबंधु दास, पंडित नीड कंठ दास, पंडित गोधबारिस मिस्रा, आचार्ज हरिहर दास और पंडित कृपा संधु मिस्रा नवख्राम्ती के अग्रदूत बने तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हे आजादी दोगा जब नेताजी ने महा आखवान किया, तो लखमी इंदरापांडा, पीरपात्रा, ब्रज मोहन पठनाईल और सोमनाथ पानिग्रही जैसे अंगिनत जोशीले जवान आजाद हिंद फोज के जाबास सिपाही बले वही दूसरी ओर, मधुसुदन दास, पारणा महाराजा, हरे कृष्ण महाताब, रमा देवी, मालती देवी, अन्नपूर्णा देवी, पार्वती गिरी, चंद्रशेखर पहरा और गुरुबारी मेहर जैसे अनेक नेताओं ने गांधी जी के असयोग आंदोलन और नमक सत्य कांत कभी, लक्ष्मी कांत ने बंदे उतकल जननी की रचना कर, पूरे प्रदेश में नव उर्जा का संचार किया, भारत छोड़ो आंदोलन का आगास हुआ, तो बरगर जिले के पनी मुरा ग्राम का हर व्यक्ति, अंग्रेजों को भारत से बाहर खदेड ने बढ़ चला, मोर्चे पर तैनाम थे, अठारा सो चार में शुरू वा महायग्यत उन्निस सो सेंतालिस में जाकर सफ़ल हुआ, ख्रामती की मशाल से उत्सव के दीव जलाए गए, और मैं, मैं तो कल भी प्रकाशमान था, और आज भी प्रज्वलित हूँ, अगर देखो, तो अमर जवान ज्योती की किसी अगनी शिखा में मेरी लपट भी दिख जाएगी, मुझे कभी बुझने न देना, मैं सम्मान हूँ तुम्हारे पूर्वजों का, मैं ताप हूँ देश प्रेम का, मैं तेज हूँ अदम में ओडिसा का. झाल झाल झाल